नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्कर आनंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। ग्रहों की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है और जीवन में बहुत ही ज़्यादा घुटन भरा जीवन जी रहे हैं, बहुत परेशानियों का सामना आप कर रहे हैं, लेकिन निश्चित तौर पे जो बुद्धादित्य राजयोग इस हथेली में बन रहा है उसका लाभ आपको जरूर होगा, थोड़ा सा समय जरूर लगेगा। वीडियो शुरू करूं उससे पहले एक बहुत जरूरी सूचना आप लोगों को देना चाहता हूं। आने वाले 2 मार्च 2024 को, ये कुछ ही दिनों बाद जो आ रहा है मार्च, 2 मार्च को मैं आप लोगों के बीच दिल्ली में बैठूंगा। यदि आप लोग भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपनी शंकाओं का समाधान करना चाहते हैं और अपनी हथेली की जो लकीरें हैं उनके रहस्यों को भली प्रकार जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपना व्हाट्सएप और कॉलिंग नंबर जो एक ही है मेरा उसको दे रहा हूं। आप लोग कॉल करिएगा या व्हाट्सएप करिएगा और अपना जो अपॉइंटमेंट है वो फिक्स करवा लीजिएगा। तो मिलते हैं दिल्ली में। देखिएगा हथेली में दो तीन चीज़ें बहुत बड़ी स्थिति में है, इनको आपको ठीक करना है और कुछ का तो नेचुरल आपके जीवन में प्रभाव रहेगा। एक तो आप देखेंगे आपकी जो इंडेक्स की फिंगर है और जो आपकी मिडिल की फिंगर है उसका जो तीसरा पौरवा है यहाँ पे, इसमें बहुत बड़ा छिद्र दिखाई दे रहा है और ये छेद शुभ नहीं माना जाता है हथेलियों के बीच तीसरे पौरवे में। इसका बहुत बड़ा प्रभाव खास करके धन को लेके 35वें वर्ष तक रहता ही रहता है। और तीन चीजें रहती हैं, उनमें से एक या दो चीजें रहेंगी। या तो 35वें वर्ष तक धन के मामले में संघर्ष रहेगा, या तो बहुत ज्यादा खर्चीला स्वभाव रहेगा, या धन के महत्व को नहीं समझ पाएंगे, लेकिन 35 ईयर तक ये चीज रहेगी ही रहेगी, ये निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, इन दोनों के बीच मिडिल फिंगर और आपकी जो है रिंग फिंगर के यहाँ पर ये छिद्र दिखाई दे रहा है। आपकी जन्म कुंडली में जब भी शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये डिपेंड करता है आपके कर्माज के ऊपर, आप किस प्रकार के कर्म कर रहे हैं। यहाँ पे रिंग फिंगर और आपकी कनिष्ठिका सबसे छोटी उंगली के बीच में बराबर गैप दिखाई दे रहा है। ये बुढ़ापे में बहुत ज्यादा खर्चीला स्वभाव रख सकता है। धन तो रहेगा बुढ़ापे में, बहुत अच्छा रहेगा, सुख भी मिलेगा, लेकिन खर्चीला स्वभाव बहुत ज्यादा रह सकता है। ये भी यहाँ पे इंगित करता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरी चीज यहाँ पे देखिएगा, एक तो आपकी हथेली में अगर यहाँ पे हम देखते हैं तो राहु की बहुत ज्यादा स्थितियां बन रही है और सबसे पहला जो है ये आपके क्या कर रहा है, आ, जीवन की लकीर को काट रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब है सबसे पहली परेशानी यही आ रही है कि जीवन में कदम कदम पर आपको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दूसरा क्या होता है, आपकी करियर और धन की रेखा भी वैसे टूट टूट कर आगे बढ़ रही है, इसको भी काट रहा है। तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह आपको भयंकर उतार चढ़ाव झेलने पड़ रहे हैं। फिर यहाँ पे देखेंगे तो दिमाग सही से काम नहीं कर रहा है कि वास्तव में क्या करना चाहिए। जिस भी काम में आप हाथ डालते हैं उसी में अपयश पाते हैं। जहां भी आप जाते हैं रिश्तेदारी में, वहां ये आपको जो है अपयश की प्राप्ति करवाता है, कोई अच्छा नहीं मानता है। किसी काम में आप सफल नहीं हो पा रहे हैं और कहीं ना कहीं जीवन बहुत ज्यादा घुटन भरा हो गया है। इसका कारण है राहु और तनाव की स्थिति बहुत ज्यादा आ गई है, ठीक है ना। मैं कुछ उपाय दूंगा, उसको जरूर करें, आपको निश्चित तौर पे लाभ होगा। दूसरी स्थिति अगर हथेली में देखें, एक बात का आप ध्यान रखें, आपकी जो जीवन की रेखा है ना, ये यहाँ पे मणिबंध में जा रही है और चंद्रमा का इस पे प्रभाव पड़ रहा है। मैंने जो प्रैक्टिकल रूप में देखा है, एक तो आप जो भी उन्नति करेंगे अपने जन्म स्थान से दूर उन्नति करेंगे।
जन्म स्थान में रहकर एक बहुत साधारण व्यक्ति बनकर आप रह जाएँगे। तो इसलिए कोशिश करें कि चाहे आप नौकरी करने जाएँ, चाहे अपना धंधा करने जाएँ, आप जो है अपने जन्म स्थान से दूर जाएँ। जन्म स्थान में रहकर आप कोई भी तरक्की नहीं कर पाएँगे, ठीक है ना। दूसरी बात है, मैंने जो एक्चुअल रूप में देखा है, मैं शास्त्र की बात नहीं करूंगा, इसमें जो पढ़ा है उसकी बात नहीं करूंगा, जो लोगों की हथेलियों को देखकर मैंने एकदम एक्यूरेट इसका फल देखा है वो बात करूंगा। ऐसे लोग या ऐसे लोगों का जो प्रारंभिक जीवन होता है, खास करके 35 ईयर तक का, कईयों का 40वें वर्ष तक का, ठीक है ना, तो उसमें इन लोगों को कई बार बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव झेलना पड़ता है। प्रारंभिक दौर में उतार चढ़ाव झेलना पड़ता है, भयंकर उतार चढ़ाव झेलना पड़ता है, संघर्ष की स्थिति को झेलना पड़ता है और कई बार अस्थिरता भी झेलनी पड़ती है। लेकिन प्रारंभिक दौर पार करने के बाद इनकी स्थितियां बहुत अच्छी हो जाती हैं। एक बहुत अच्छी चीज है, कितना भी इन लोगों के ऊपर संकट आ जाए, लेकिन ऐसे लोग कभी भी गलत रास्ता नहीं अपनाते हैं, गलत कार्य नहीं करते हैं और अंत में उस परमपिता परमात्मा की शरण में चले जाते हैं। इनका जीवन धन्य हो जाता है, ये निश्चित है। और ये बहुत जो है जिसको कहते हैं ईमानदार व्यक्ति होते हैं, ये बात निश्चित है। और इसको ये रेखा भी कह रही है आपकी कि चाहे रिश्तों के प्रति हो, चाहे कार्य के प्रति हो, चाहे समाज के प्रति हो, आप कहीं ना कहीं जो है अपनी तरफ से ईमानदार रहेंगे। हाँ, अभी कम से कम जो है जीवन में 35 ईयर तक कोई ना कोई छोटी मोटी चिंताएँ जरूर बनी रहेंगी, थोड़ा सा संघर्ष भी बना रहेगा, लेकिन कुछ चीजें मैं दे रहा हूं, धीरे धीरे आपके जीवन में स्थितियां बेहतर होगी। अब ये यहाँ पे ग्रहों का भी सबसे बड़ा दिखाई दे रहा है, आपका चंद्रमा बहुत ज्यादा गड़बड़ हो गया है। सबसे ज्यादा प्रभाव आपके जीवन पर वर्तमान में चंद्रमा का पड़ रहा है। चंद्रमा जब इस प्रकार से खराब हो जाता है तो कैश की और बरकत की कमी आनी शुरू हो जाती है। चंद्रमा जब खराब होता है तो पढ़ाई लिखाई में लगाया पैसा वसूल नहीं हो पाता है। ऐसे में इंसान जो पढ़ ले, लेकिन उसका जो करियर होता है किसी और जगह बन जाता है। जो मर्जी ये व्यक्ति सीख ले उसको बाजार में, मंडी में आजमा ही नहीं पाता है। चंद्रमा इस प्रकार से अगर खराब होने बैठ जाए, ध्यान रखिएगा, चाहे महिला हो या पुरुष हो, अब इसमें एक बात का ध्यान रखेंगे कि जो पुरुष हैं, जो मेल है, वो राइट हैंड को देखेंगे और जो महिलाएँ हैं ना, वो कहीं ना कहीं अपने लेफ्ट हैंड को देखेंगे। आप कहेंगे जी कई एस्ट्रोलॉजर कहते हैं कि दोनों हाथ भगवान ने दिए हैं, किसी भी हाथ को देख लो। कुछ लोग कहेंगे जी जो महिला जो है नौकरी करती हैं, खुद कमाती हैं, खुद घर को चलाती हैं, सर्वे सर्वा हैं, उनके राइट हैंड को देखना चाहिए। उसका बेस क्या है? आपने हस्तरेखा कहाँ से ली है? क्या आप खुद रचयिता हैं उसकी? क्या खुद आपने इतना अन्वेषण किया है, अनुसंधान किया है कि जो आप बिल्कुल जो है गारंटी के साथ ये कह रहे हैं? नहीं। बेस एक्चुअल क्या है? बेस है आपका जो है सामुद्रिक विज्ञान, जो ऋषि मुनियों ने जो है लिखा है, और ये आज का नहीं, करोड़ों साल पहले का लिखा गया है और आज भी उसी हिसाब से फिट बैठता है। और सामुद्रिक विज्ञान प्रमाण देता है कि हमें स्त्री माताओं का, लक्ष्मियों का, बेटियों का कौन सा हाथ देखना चाहिए और पुरुष का कौन सा हाथ देखना चाहिए। तो सामुद्रिक विज्ञान कहता है, अथातः संप्रवक्ष्यामि हस्तरेखा विचारणम दक्षिणे मनी राइट हैंड पुरुषसम पुरुषम ज्ञेयम मनी व्यक्ति का देखना चाहिए, मेल का, वामे वामाकरम शुभम, जो बेटियाँ हैं, जो फीमेल है, चाहे किसी भी कैटेगरी की हो, उनका जो है बायां हाथ देखना चाहिए और उन हाथों को, उनकी रेखाओं को देख करके, उसके लक्षणों को देख करके संपूर्ण शुभाशुभ की फल कथन करना चाहिए। ये हमारा सामुद्रिक विज्ञान प्रमाण देता है और हम लोग उसी प्रमाण के अनुसार चलते हैं। अब यहाँ पे किसी का चंद्रमा खराब हो तो ऐसे में बहुत जल्दी एंजाइटी, डिप्रेशन आने शुरू हो जाते हैं। ऐसे में इंसान का मन करता है वो अकेला बैठा रहे, ठीक है ना। और चंद्रमा खराब हो तो माँ की तबीयत भी खराब रहती है, या माँ को लेकर चिंताएँ रहती हैं, या माँ के साथ कई बार संबंध भी खराब हो जाते हैं। और चंद्रमा इस प्रकार से खराब हो तो सबसे बड़ी बात ये होती है, इंसान बिना वजह के ही समाज के, अपने रिश्तेदारों के, अपने घर वालों के नज़रों में विलेन बन जाता है, उसकी कोई औकात नहीं रहती है। चंद्रमा तन मन धन तीनों का कारक है। तन भी खराब रहता है, मन तो खराब रहता ही रहता है, और धन के रिजल्ट भी खराब आने शुरू हो जाते हैं।
ठीक है ना? तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चंद्रमा को ठीक करना है, तो धीरे-धीरे आपके ग्रहों की स्थिति निश्चित तौर पे ठीक होनी शुरू हो जाएगी। ठीक, यहाँ पे अब दूसरी चीज देखिएगा, ये क्या है, यहाँ पे कुबड़ सबकी रहती है ना, लेकिन यहाँ पे ये बहुत ज्यादा है। तो शुक्र क्या है, ऐश्वर्य का मालिक है, धन का मालिक है, लग्जरी का मालिक है, पैसों का मालिक है। और जब यहाँ पे ये चीज होती है तो कम से कम चालीसवें वर्ष तक ये अपना प्रभाव देता है। कहीं ना कहीं छोटा हो बड़ा हो, जीवन काल में ये संघर्ष देता है, कई बार धनहानि करवाता है। ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए, नहीं तो ये व्यवसाय में नुकसान को दिखाता है। अगर ऐसे लोग व्यवसाय करते भी हैं तो ऐसे लोगों को पार्टनरशिप में व्यापार नहीं करना चाहिए। और खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है। और खासकर जीवन में धन कमाने की जो बड़ी स्थिति है वो थोड़ी सी लेट आती है। हाँ, एक बात निश्चित है, बयालीसवें वर्ष की आयु से चीजें बेहतरीन होनी शुरू हो जाती हैं पूरी तरीके से, और छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय ऐसे लोगों का कहलाता है। ठीक है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, ये चीजें व्यक्ति के जीवन में आती हैं। लेकिन इतना वेट करना है नहीं, तो क्या करेंगे, कुछ शानदार उपाय है वो करेंगे। यहाँ पे आपकी हथेली में बुधादित्य राजयोग नेचुरल बना हुआ है, लेकिन उसका फायदा मिलेगा आपको 36 ईयर से, 36वें वर्ष से। अभी आपने कहीं ना कहीं चार से पांच वर्ष तक थोड़ा सा उपायों पे ध्यान देना है और बहुत बड़े रिस्क नहीं लेना है, उतावलापन नहीं दिखाना है, चिंता और डिप्रेशन ज़्यादा नहीं आने देना है अपने पे, तभी आप कुछ अच्छा सोच पाएंगे, कुछ अच्छा कर पाएंगे और तब ऊपर वाला भी आपका साथ बहुत अच्छी तरह से देगा। और बुधादित्य राजयोग बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा आपकी हथेली में बन रहा है। धन कमाने की ललक भी बहुत ज़्यादा रहेगी आपके जीवन में। और यहाँ पे देखेंगे तो ये बता रहा है कि जो भी काम आप 36 ईयर से करेंगे उसमें बहुत बड़ी उत्कृष्टता पाएंगे। नौकरी करेंगे तो आपने अच्छा सीखा हुआ है तो बड़ी लेवल की प्राप्त होगी, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व होगा, सफल होंगे ही होंगे दो कारणों से। एक तो अपने बलबूते पे कुछ करने वाला गुण आपके अंदर डेवलप हो रहा है और एक आपकी कम्युनिकेशन जो स्किल्स हैं वो डेवलप हो रही है, उसके कारण आप जीवन में सफलता की प्राप्ति करेंगे।
अब देखिएगा बुध को थोड़ा मजबूत करिएगा, कैसे करेंगे? हरी सब्जी है, हरे फल है और हरी दालें हैं, खाने में ज़्यादा प्रयोग करें, ठीक है ना। और एक हरा रुमाल अपने जेब में या अपने ऑफिस के बैग में रखें और उसको इस्तेमाल ना करें, केवल एक सिंबल के तौर पे रखें। अगर आपको परफ्यूम से एलर्जी नहीं है तो चंदन का एक परफ्यूम लें और रोज स्नान करने के बाद अपने बदन पे लगाएं। इससे आपका बुध बहुत अच्छा होगा और जहां आपके जीवन में ये कहीं ना कहीं भोग और विलास देगा, लग्जरी जीवन देने की कोशिश करेगा और आपको लाभ होगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये स्पष्ट तरीके से इसकी तरफ झुक रहा है। इसका मतलब है आपके अंदर यश पाने की इच्छा है, नेम फेम पाने की इच्छा है और अपने कार्यों में विस्तार पाने की बहुत अच्छी इच्छा है और इसका आगे चलकर आपको लाभ भी होगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो दोनों उंगलियां लगभग बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से यहाँ पे छोटी हैं। धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान आपके जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मुख्य लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। लेकिन सूर्य की अगर बात करें, सूर्य भी बहुत अच्छा नहीं है ग्रहों की स्थिति के अनुसार। कहीं ना कहीं आपका शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य बेहतरीन नहीं कहा जाएगा। जीवन की जो अंदरूनी खुशहाली है, जो जीवन का उत्साह है, जो जीवन की ऊर्जा है, ये आपसे धीरे-धीरे गायब हो रही है। इनकी आपको चिंता करनी पड़ रही है। कुछ ज़्यादा नहीं करें आप, आपको बहुत बड़े उपाय नहीं दे रहा हूं। क्या करें, सुबह अगर जो है आपको समय लगे, उगते हुए सूर्य के आगे स्नान इत्यादि करके, जो मैंने बोला है, परफ्यूम वगैरह डाल के, और अपने छत में हो या गार्डन में हो या पार्कों में हो, ऐसी जगह आप जाएं जहाँ पे सूर्य की रोशनी आपके पास पड़े और धूप में खाली जो है आ, नंगे पैर घूमते जाएं और सूर्य की तरफ देखते जाएं, जहाँ पे सूर्य आपकी जो है आंखों में पड़े, आपके मस्तिष्क में पड़े, आपकी छाती में पड़े, और उस सम, समय जो है ईश्वर से एकाकार करें। मानी जिस भी धर्म को, जिस भी पंथ को आप मानते हो, जिस भी मजहब को मानते हो, जिस भी ईश्वर को मानते हो, बस सूर्य की तरफ देख करके खड़े होके या बैठ करके जिसमें रोशनी सीधा पड़ रही हो, उस परमपिता परमेश्वर को याद करते जाएं और थोड़ी सी जो भी आप प्रार्थना करना जानते हो वो उस टाइम करें और उसके बाद कुछ ना कुछ अपनी किस्मत को संवारने के लिए उस परमात्मा से मांगना शुरू करें। निश्चित तौर पे जो है आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। ये सबसे बड़ा उपाय है आपके लिए। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा कि यहाँ पे शानदार मछली भी बन रही है। यहाँ पे देखिए, ये बहुत बड़ी चीज है। ऐसा व्यक्ति रहस्यमयी विद्याओं का जानकार होता है, अनुशासन में रहकर काम करने वाला होता है, न्यायप्रिय व्यक्ति होता है। ये बहुत अच्छी चीज है और आगे चलकर आपको इसका बड़ा लाभ होने वाला है। ये कहीं ना कहीं इस तरफ झुक रहा है, इसकी तरफ बहुत ज्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही ऐसे लोगों को चीजों में सफलता मिलती है। ये बहुत अच्छी चीज है। जब गुरु आपका पुष्ट और सुंदर हो जाएगा तो ये आपको धनवान बनाएगा, ये निश्चित है। हाँ, धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बहुत अच्छी रहेंगी और ऊपर वाले में बहुत अच्छा विश्वास बना रहेगा। स्थितियां सुधरने पे आपका गुरु आपको बहुत कुछ देने वाला है। चाहे आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में एक बहुत अच्छा जीवन आगे चलकर जिएंगे, ये दिखाई दे रहा है। निम्न मंगल कंफ्यूजन, उलझन, दुविधा देता हुआ दिखाई दे रहा है और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है उसको थोड़ा क्षीण कर रहा है। सही से आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए, ठीक है ना। ऊपरी मंगल थोड़ा पराक्रम ज्यादा दे रहा है तो थोड़ा बहुत गुस्सैल स्वभाव और चिड़चिड़ापन दे सकता है, लेकिन पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, ठीक है। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। शुक्र की अगर हम बात करें तो बृहस्पति जब ठीक हो जाएगा तो शुक्र का आपके जीवन में बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। करियर और धन की रेखा बहुत अच्छी नहीं है, ये यहाँ पे टूट टूट कर आगे बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं जीवन में ऐसे में पितृदोष आ जाता है, ठीक है ना। तो बहरहाल मैं चंद्रमा का सबसे पहले उपाय दे रहा हूं, अन्य उपाय मैंने दे दिए हैं आपको, ठीक है ना। चंद्रमा का जरूर मैं उपाय दूंगा, इसको जरूर करें, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और जो उपाय है वो विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से मैं आपको दे रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।